कभी कभी पंचायत के फैसले भी बड़े अजीब और गरीब होते हैं। ऐसे ही आज का फैसला है जिसे सुनकर शायद आपको भी हैरानी होगी और परेशानी भी हो सकती है, क्योंकि पंचायत ने एक ऐसा फैसला दिया जिसने गलती की थी उसको अपनी आधी ज़मीन उस पीड़ित को देनी थी और ज़मीन के बदले में जो उसके पाप थे, उसके जितने भी उसके कर्म थे, वो सब धुल जाते। मगर पीड़ित के परिवार ने कहा, हमें आधी नहीं, हमें पूरी ज़मीन चाहिए। इसी पर खेल बिगड़ जाता है। और जब ये बात पुलिस के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से और अखबारों के माध्यम से जब लोगों को पता चलती है तो वाकई इंसानियत भी शर्मसार हो उठती है। लोग सोचने पर मजबूर हो जाते हैं कि क्या समाज में ऐसे लोग भी रहते हैं, ऐसे लोग जिनको किसी भी रिश्ते की कोई परवाह ही नहीं होती है। ऐसे लोगों का समाज में रहने का शायद कोई अधिकार तो नहीं है, लेकिन भारतीय कानून है कि बहुत सारे वो भी बंधनों में जो बंधा हुआ है। आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, मैं Usman Saifi. आज की जो सच्ची घटना मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये सच्ची घटना है उत्तर प्रदेश का एक ज़िला है Prayagraj. दरअसल इसी ज़िले का एक थाना लगता है PuraMufti. बात है सात मई 2022 की। एक लड़की अचानक से ठोकर खाकर गिर जाती है और उसको चोट लग जाती है। जैसे वो लड़की ठोकर खाकर गिर जाती है, चोट लग जाती है, बेहोश हो जाती है। उसको नज़दीकी डॉक्टर के यहाँ दिखाया जाता है, लेकिन लड़की को होश नहीं आता। उसकी माँ उसको लेकर फिर शहर जाती है और शहर जाकर डॉक्टर से कहती है, डॉक्टर साहब मेरी बेटी को सुबह ठोकर लगी थी, अचानक से गिर जाती है और देखो तो सही क्या बात है कि इसको होश नहीं आ रहा है। बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है माँ। उसके घर के परिवार के जो सारे रिश्तेदार थे वो भी धीरे धीरे करके जमा हो जाते हैं। और जब डॉक्टर उस लड़की का इलाज करता है तो इलाज करने के साथ साथ वो एक महिला डॉक्टर को बुलाता है और उससे उसका चेकअप कराता है। चेकअप कराने में पता चलता है कि ये लड़की लगभग साढ़े तीन महीने की गर्भवती है। और ये बात जब डॉक्टर के माध्यम से माँ को, परिवार के बाकी सदस्यों को पता चलती है तो सदस्यों का रो रो कर बुरा हाल हो जाता है कि आखिरकार ये बेटी जिसकी उम्र अभी साढ़े पंद्रह या सोलह साल के आसपास है, वो गर्भवती कैसे हो गई। बस यही सवाल था, कैसे और किसने की है, यही सब जानना चाहते थे। उस लड़की को घर लाया जाता है, बड़े प्यार से पुचकार के माँ ने उसे अपने सीने से लगाया और उससे कहा कि बेटा, जो भी तुम्हारे अंदर कोई बात है, जो भी तुम्हारे मन में है, जो भी तुम्हारे साथ गलत हुआ है, एक बार हमसे बताओ तो सही। हम तुम्हारे माँ बाप हैं, तुम्हारी हर वक्त जैसे भी हो सकता है वैसे ही मदद करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। बेटी थी कि उसकी खामोशी टूटने का नाम नहीं ले रही थी। तब बाप ने कहीं जाकर कहा कि यदि तुमने सच नहीं बताया तो मैं हमेशा हमेशा के लिए घर भी छोड़ दूंगा, तुम लोगों को छोड़ दूंगा और ज़रूरत पड़ी तो इस दुनिया को भी छोड़ दूंगा। जब बाप ने रो रो कर कुछ इस तरह की बात कही है तो लड़की फिर से रोने लगती है, रोते रोते कहती है कि ये सब जो हुआ है मेरे chacha की वजह से हुआ है। यानी कि chacha का नाम जैसे सामने आता है, ना तो माँ को यकीन हो रहा था और ना ही बाप को यकीन हो रहा था और ना ही परिवार के बाकी सदस्यों को यकीन हो रहा था कि घर में जो परिवार का रिश्तेदार है, chacha है, आखिरकार वो अपनी सगी भतीजी सगी नहीं मतलब परिवार की बेटी के साथ आखिरकार ऐसा कैसे कर सकता है। बात धीरे धीरे समाज में फैलती है, गांव में फैल जाती है और गांव के ज़िम्मेदार लोग फिर एक पंचायत आयोजित करते हैं। और जब पंचायत आयोजित हो जाती है तो वो पंचायत कम से कम सात घंटे तक लगातार चलती रहती है। सभी तरह के लोग हैं और सभी तरह के लोग अलग अलग तरह की बातें कर रहे थे, अलग अलग फरमान सुना रहे थे। आखिर में आके लगभग सात घंटे की कड़ी मशक्क़त के बाद उस पंचायत ने एक फ़ैसला दिया कि इस लड़के के नाम जितनी भी संपत्ति है उस संपत्ति का आधा हिस्सा वो लड़की के नाम कर दे, क्योंकि घर का परिवार का मसला है, बात घर से बाहर जाएगी तो बहुत ज़्यादा बदनामी हो जाएगी। ये ज़मीन का आधा हिस्सा अगर इस लड़की के नाम कर देगा तो फिर कोई पुलिस कार्रवाई नहीं होनी चाहिए। पंचायत ने फैसला दिया था, परिवार रिश्तेदार सभी लोग मान जाते हैं, मगर उस बेटी की परेशानी को किसी ने भी जानने की कोशिश नहीं की। वो बेटी क्या चाहती थी, आखिरकार उसके साथ उसके chacha ने ऐसा क्यों किया, उस बेटी से किसी ने भी नहीं पूछा। और माँ भी इस पंचायत का हिस्सा बनती है। माँ कहती है कि हमें आधी ज़मीन नहीं, हमें पूरी ज़मीन चाहिए। बात जब आधी और पूरी ज़मीन पर आती है तो पंचायत का जो फैसला था, फरमान था, कहीं ना कहीं रखा रह जाता है। इसके बाद उसकी माँ अपनी बेटी को लेकर सीधा थाने पहुँचती है, यानी कि PuraMufti थाने में जाकर और वहाँ जाकर आप बीती बताती है। तो बेटी रोते हुए कहती है कि जब मेरे पापा रोज़मर्रा की तरह आ, कंपनी में काम करने के लिए जाते हैं, सुबह ही घर से साढ़े आठ नौ बजे निकल जाते हैं, रात को सात आठ बजे के बाद वापस आते हैं, तो इस दरमियाँ उसकी जो माँ है वो कई बार खेतों पे चली जाती है, कई बार पशुओं के लिए चारा लेने के लिए चली जाती है, कई बार पशुओं की देखभाल करने चली जाती है। इसी बीच उसके chacha ने उसके अकेलेपन का फ़ायदा उठाकर उसके साथ पहले तो गंदी हरकत की थी और वही गंदी हरकत उसने ये कहा कि मैंने सब कुछ मोबाइल में कैद कर लिया है, और अपनी ही भतीजी के उसने प्रेशर में लेकर, दबाव में लेकर उसके साथ गलत काम करना शुरू कर दिया था। लगभग छः महीने पहले उसने इस घिनौने कृत्य की शुरुआत की थी, यानी कि दिसंबर 2021 से। और तब से लेकर जब उसका मौका मिलता था, जब उसे लगता था कि आज वो घर पर अकेली है या फिर उसका chacha घर पर अकेला है, घर पर कोई नहीं है, तभी वो अपनी भतीजी के पास या तो जाता था या उसे अपने पास बुलाता था, और उसे बुलाने के बाद तब उसके साथ वही गंदा घिनौना कृत्य वो लगातार एक के बाद एक दिन करता चला जाता है। और एक दिन ऐसा भी होता है कि वो लड़की गर्भवती हो जाती है। जब प्रेग्नेंट हो जाती है, उसको तकलीफ़ बढ़ती है, उसको ठोकर लगने से वो बेहोश नहीं हुई थी, बल्कि उसको चक्कर आ गए थे, उस क्योंकि उसके पेट में जो एक बच्चा पल रहा था और उसी की वजह से उसे ठोकर लगी थी, उसी की वजह से वो गिरी थी और उसी की वजह से वो हॉस्पिटल तक पहुंची थी। और हॉस्पिटल वालों ने जब कहा कि ये लड़की लगभग साढ़े तीन महीने की गर्भवती है, तब कहीं जाकर उस लड़की की जो दिक्कत थी, उसकी परेशानी थी, तब कहीं जाकर वो ख़त्म होने का नंबर आया था। लेकिन समाज के ठेकेदार, समाज के लोगों ने एक पंचायत आयोजित करने के बाद उस लड़की को आधा ज़मीन देकर शायद अपनी ज़िम्मेदारी से इतिश्री कर ली थी। काश एक बार उस बच्ची से भी पूछा जाता कि बेटा तुम क्या चाहते हो। हालांकि पुलिस ने मामले अपने यहाँ दर्ज कर लिया है गंभीर धाराओं में और उसके chacha को भी गिरफ्तार कर लिया है। जो एसएचओ हैं उपेंद्र प्रताप सिंह कहते हैं कि आरोपी को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया गया है और कम से कम समय चार्जशीट लगाकर इस मामले को फास्ट ट्रैक कोर्ट में चलाया जाएगा ताकि उस आरोपी को ये पता चल सके कि कानून उसके साथ क्या कर सकता है। दोस्तों, इस घटना को सुनाने का उद्देश्य किसी को परेशान करना नहीं है, किसी का दिल दुखाना नहीं है, बल्कि आपको जागरूक करना है, आपको सचेत करना है। पहले भी मैं कई कहानियों में आपको बता चुका हूँ कि जब भी किसी बहन, किसी बेटी के साथ, किसी बच्ची के साथ कुछ गलत होता है, उसे अच्छी तरह पता होता है कि गुड टच क्या है और बैड टच क्या है। जब भी आपके साथ ऐसा कुछ होता है तो उसमें कोई भी किसी तरह की कोताही ना बरतें, बल्कि अपने किसी खास को बताएं जो तुम्हारी मदद कर सके और उसी के सहारे से आप होने वाले अपराध से बच सकते हैं। इस लड़की के पेट में पल रहे बच्चे का क्या होगा ये तो खैर कोर्ट डिसाइड करेगा। साथ ही वो इस जो छः महीने से परेशानी, छः महीने से दर्द को झेल रही थी, उससे उबर पाएगी नहीं उबर पाएगी, ये भी एक भविष्य के गर्भ में छुपा है। इसलिए अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।